Hello everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। बात करेंगे है मुख्य सेविका DV को लेकर। आप सभी के कुछ डाउट हैं जो कि इस वीडियो में कंप्लीट बताए जाएंगे। आप सभी लोगों ने कुछ क्वेश्चन किए थे पिछली वीडियो के कमेंट सेक्शन में, उसको भी इसमें बताया जाएगा। सबसे पहले तो आप सभी से यही कहना है, जितने लोग भी इस वीडियो को देख रही हैं, मुख्य सेविका जिनका सिलेक्शन हुआ है आठ हज़ार तीन सौ सैंतीस में आप भी शामिल है। DV skip के लिए एक निवेदन है छोटा सा सभी की तरफ से। आ, कुछ हैं अभ्यर्थी की जो कि जुड़ी हुई हैं, उन्होंने कहा कि मैं भी एक वीडियो आपको दूं इस पर, ताकि देखिए करना तो आप ही लोग को है और किसी के कहने से कहते हैं ना समझ में नहीं आता जब खुद से एहसास ना हो चीज़ का। तो बस यही है कि अगर आप भी कहीं सेलेक्टेड हैं, ऑलरेडी हैं, कहीं वर्क पर हैं, तो DV skip कर सकते हैं तो ज़रूर करिए ताकि किसी की हेल्प हो पाए। बाकी आपकी इच्छा, ये निवेदन है सबकी तरफ से, जितनी भी मुख्य सेविका बहनें हैं सभी की तरफ से, क्योंकि आपको भी पता होगा, हो सकता है कि आपके नंबर बहुत अच्छे हों, सिलेक्शन भी आपका हो जाए, लेकिन कुछ ऐसे होंगे जो कि एकदम एवरेज लाइन पर होंगे, तो आपकी वजह से हो सकता है कि उनको जो है थोड़ा सा आ, मिल पाए, हेल्प मिल पाए। ठीक है, आइए हम बात करते हैं बाकी पॉइंट पर। आ, आप लोगों के सबसे ज़्यादा क्वेश्चन है कि क्या सेकेंड शिफ्ट के सभी के नंबर बढ़े हैं? क्योंकि आप कहीं पर भी देखते हैं जब आप लोग के ये प्रश्न आते हैं, जैसे ही सेकंड शिफ्ट का नंबर आता है, जैसे किसी ने कहा मैं सेकंड शिफ्ट की हूँ मेरा पचपन है, किसी ने कहा मेरा तिरपन दशमलव दो है, तो आप सबको ये लगता है कि सेकंड शिफ्ट के जितने भी अभ्यर्थी हैं वो सब फाइनल हो ही जाएंगे। पर आप इस डाउट में मत रहिए। मतलब मैं बस ये बताना चाहती हूँ कि सेकंड शिफ्ट के नो डाउट के नंबर बढ़े हैं, पर इसका मतलब ये नहीं कि सभी के बढ़े हैं। और फर्स्ट शिफ्ट में भी देखेंगे आप तो सबके नंबर नहीं कम हुए हैं, तो दोनों एवरेज है। मेरा कहना ये नहीं है कि फर्स्ट शिफ्ट के ही सबका सिलेक्शन होगा या सेकंड शिफ्ट के ही कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा। बस ये है कि अपने दिमाग में आप लोगों ने जो टेंशन रखी है जब से रिजल्ट आया है और अभी तक, शायद ये जब तक फाइनल रिजल्ट नहीं आएगा तब तक रहेगा, तो इसको दूर करिए। ऐसा नहीं है कि जो है सेकंड शिफ्ट में सभी के नंबर बढ़े हैं। अगर इस वीडियो को कोई भी देख रही हैं जो कि सेकंड शिफ्ट की थी और बावन से ज़्यादा उनके नंबर रहे हों, उनका सिलेक्शन अगर नहीं हुआ है, मैं बावन जो कट ऑफ आपकी गई है बावन दशमलव चार पाँच समथिंग, तो इससे अगर ऊपर है आपके नहीं हुआ है तो आप ज़रूर बताएं, ताकि ये तो सबको पता चले, बाकी को हेल्प मिलेगी इससे कि नहीं ऐसा नहीं है जो सबको ये लग रहा है कि सेकंड शिफ्ट में सबको ही नंबर दे दिया गया है। तो आप ज़रूर बताएं अगर आप बताना चाहें तो, नहीं तो आपकी इच्छा। दूसरी बात यह है कि आप लोग को एक डर हो गया है हमेशा से, अभी जब से वीडियो मैंने भी आपको बताया था कि जो फाइनल कट ऑफ है जनरल की लगभग साठ रहेगी, तो सबको ये भी डाउट है कि साठ ही रहेगी क्या, कम नहीं हो सकती। देखिए जो कोई भी बता रहा है ये सब अनुमान है, अपना अनुमान है, जैसे ये मेरा भी अनुमान है एक कि हाँ इस तरीके से है चीज़ें तो ऐसा हो सकता है।
और नॉर्मलाइजेशन की बात मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा चार से पाँच नंबर मैक्सिमम बता रही हूँ, इससे कमी हुआ है, इससे ज़्यादा नहीं हुआ है मेरे अकॉर्डिंग। बाकी क्या हुआ है वो तो आयोग को ही अच्छे से पता होगा, ठीक है। तो इन दोनों चीज़ों से आपको नहीं डरना है कि साठ ही चली जाएगी, मेरा तो फिफ्टी एट ही आ रहा है, नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं है। जो किसी ने कह दिया या मैंने कह दिया ऐसा तो है नहीं कि यही हम, हम ही लोगों को वहाँ रिजल्ट देना है। ये एक अनुमान है, आप इससे डरिए नहीं, सबका अच्छा होगा, बस आप लोग ने अच्छा किया है तो अच्छा रिजल्ट भी मिलेगा। अपने DV की तैयारी अच्छे से रखे रहिए, बाकी कोई दिक्कत नहीं होगी। और ये तो ज़ाहिर सी बात है कि भाई उसमें पूरे लोग तो सेलेक्ट होंगे नहीं, कुछ को तो बाहर आना ही है, लेकिन इतना भी नहीं कि आप टेंशन ले लें, यही आखिरी नहीं है पड़ाव ना कि बस अब यही है, इसके अलावा कुछ नहीं है। पढ़ाई सभी लोग करते रहिए, चाहे आपके कम नंबर हो ज़्यादा नंबर हो, जितने भी हो, आप सब लोग अपनी परीक्षाओं की और नई तैयारियाँ करते रहिए, केवल इसी के लिए नहीं आपको रहना है। अब आगे देखते हैं, एक डाउट है कि ग्रेजुएशन के कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनके तीनों साल में जो है एनरोलमेंट नंबर नहीं है, किसी किसी में तीनों साल दिया है, किसी में केवल पहले साल ही दिया हुआ है, या किसी में केवल आखिरी साल में दिया है। तो वो चिंतित हैं कि क्या इससे कोई दिक्कत होगी, तो इससे कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि एनरोलमेंट नंबर सेम होता है, जो आपके फर्स्ट ईयर में पड़ा है वही आपका सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में भी रहता है, तो उससे कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। अगर पर्सनली आपको किसी यूनिवर्सिटी से प्रॉब्लम आ रही है कि मेरा यूनिवर्सिटी ये है और उसमें ये चीज़ नहीं है, तो आप पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में, कोशिश करी जाएगी कि उस पर आपको संबंधित जानकारी दी जाए, क्योंकि हर यूनिवर्सिटी का पता तो होता नहीं ना, पता करना पड़ता है, ठीक है। तो जैसा ही होगा आपको बता दिया जाएगा। तो यही सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में बना बतानी थी। फाइनल कट आपको लेके परेशान नहीं हुई है। और सेकंड शिफ्ट में जैसा कि मैंने बताया कि आपको ये जो डाउट है कि सबके नंबर ही बढ़े, तो ऐसा भी नहीं है, बहुत सारे अभ्यर्थी इसमें भी हैं जो कि उनका ज़्यादा था नहीं हुआ होगा, मेरे अकॉर्डिंग मैंने जितना देखा है। अगर ऐसा कोई है तो आप ज़रूर बताइए, ताकि और ये अगर सच बताना हो तभी बताइएगा। ऐसा भी मैंने देखा कमेंट सेक्शन में काफ़ी आप ही लोगों ने ही कमेंट किया था कि नहीं जो गर्ल्स हैं वो सही नहीं बता रहे या कुछ भी, तो बताना हो तो सही बताइए या तो ना ही बताइए, तो क्या ही मतलब है। तो यही सब आपको वीडियो में बतानी थी सारी चीज़ें। DV skip पे ध्यान दीजिएगा सभी लोग जो कि चाहते हैं ऐसा हो। बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम जल्द फिर मिलेंगे आपसे नई जानकारी के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई कंटिन्यू जारी रखिए। नेक्स्ट वीडियो में जल्द मिलते हैं। जय हिंद।